हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले यस एक बहुत ही बड़ी BREAKING NEWS के बारे में। वैसे तो देखा गया तो ये न्यूज़ तो ठीक ही है, ओके ओके हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही थी, बट जिस प्रकार का परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है, इसीलिए ये कम मतलब ये जो खबर है वो हम लोग को BREAKING NEWS बनते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। तो किसकी यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, तो दोस्तों gdp का डेटा आप सभी लोगों को पता ही है कि gdp का डेटा यहाँ पे आते रहता है। तो इस वक्त के हफ्ते में भी जैसे कि दलाल स्ट्रीट वीक अहेड जो हमारा वीडियो रहता है संडे के दिन, तो वहाँ पे भी आपको बताया था कि gdp का डेटा हमारा भी आने वाला है, अमेरिका का भी आने वाला है, ठीक है। इससे हम लोगों को क्या पता चलता है, ग्रोथ पता चलती है। सो, हमारा gdp का डेटा सामने आते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो, हमारे इकोनॉमी का परफॉर्मेंस कैसा है उसका एक अनुमान आप लोगों को यहाँ पे मिल जाता है। एंड दोस्तों जो परफॉर्मेंस देखने को मिला है, मतलब जितने भी एस्टिमेट्स थे, जितने भी किसी ने मतलब सोचा भी नहीं था, ठीक है, मतलब मतलब क्या एक्सप्रेस करने के लिए मतलब मैं क्या बताऊँ आपको कि समझ लो ऐसा प्लेयर कि भाई बोल रहे थे कोई चलो ये चालीस स्कोर करेगा, कोई बोल रहा था बीस स्कोर करेगा, कोई बोल रहा था अरे चलो तीस, कोई ने मुश्किल से बोल रहा था चलो पचास स्कोर कर ही लेगा। ऐसे प्लेयर ने सीधा सीधा आप कह सकते हो डबल सेंचुरी मार दी। ऐसा स्कोर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुका है। मतलब आप समझ सकते हो इतना खतरनाक परफॉर्मेंस gdp का हम लोग को फिलहाल तो क्वार्टरली ये जो क्वार्टर थ्री का डेटा है वो हमारे सामने आते हुए देखने को मिल चुका है 8.4%, ठीक है, मतलब कोई सपने में भी नहीं सोच सकता था, ठीक है। अगर यहाँ पे सेवन पॉइंट भी समथिंग समथिंग होता ज़बरदस्त था, अभी 8.4 ऐसा भी नहीं 8.1, 8 पॉइंट बॉर्डर पे भी नहीं, 8.4। फोरकास्ट कितना था कि साढ़े छः के करीब हो सकता है करके, और कहाँ पे साढ़े छः और कहाँ पे साढ़े आठ, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितना मतलब ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है। और लास्ट टाइम कितना था 7.6, ठीक है, तो 7.6 से भी कंपेयर करने जाओगे तो भी कोसों दूर है। 6.6 से तो भाई साहब तो मतलब कल्पना से ही परे है। इतना खतरनाक डेटा हम लोग, खतरनाक मतलब शानदार डेटा देखने को यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। एंड पूरे दुनिया में भाई इसकी चर्चा तो ज़रूर होगी। एंड अगर मैं थोड़ा सा अगर आप लोगों को प्रीवियस डेटा भी दिखा दूँ, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए हिस्टोरिकल डेटा, ठीक है, तो इसके पहले भी जितने भी gdp के चार डेटा हम लोग को देखने को मिल रहे थे, इसके पहले भी क्यू फोर का डेटा आया था 4.6 एक्सपेक्टेड था, 6.1 आया था, एकदम कमाल का। देन 7.7 एक्सपेक्टेड था, एक्चुअल में आया 7.8। देन क्वार्टर टू के gdp की बात करें 6.8 एक्सपेक्टेड था, 7.6, एंड इस वक्त 6.6 एक्सपेक्टेड था, सीधा 8.4। मतलब इसके पहले भी हम लोगों ने बीट किया है, बट इस वक्त का जो छक्का लगा है, ठीक है, ये कुछ ज़्यादा ही आप बोल सकते हैं, इतना लंबा मीटर मतलब बॉल ही नहीं मिल रही है, इतना ज़बरदस्त परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखा दिया है। सो डेफिनेटली दोस्तों हम यहाँ पे कह सकते हैं काफ़ी अच्छी खबर देखने को यहाँ पे मिल रही है। इसका क्या इंपैक्ट मार्केट के ऊपर पड़ेगा कल के दिन, ये एक देखने वाली बात होगी। एज ए इन्वेस्टर हम इसको, इन चीज़ों को इतना ज़्यादा फोकस में नहीं रखते, मतलब हमारे लिए जो शेयर रहता है, ठीक है, आपके पोर्टफोलियो में अच्छा शेयर रहना चाहिए, ठीक है, गलत वे में मत ले लेना जो मैं बोल रहा हूँ उसको, मतलब खराब शेयर में जाओगे तो फिर gdp का डेटा, हमारा इकोनॉमी का डेटा कितना भी अच्छा हो जाए, ठीक है, निफ्टी कल चालीस पचास साठ सत्तर अस्सी हज़ार का भी हो जाए तो भी आप कुछ नहीं कमा पाओगे। तो आपके पोर्टफोलियो में शेयर अच्छा होना चाहिए, ठीक है। इसका अर्थ ये नहीं होता कि भाई कोई भी आप मतलब ख़राब स्टॉक उठा कर लेके आओ और आपके अच्छे Returns बन जाएंगे, बट हाँ ओवरऑल इकोनॉमी के हिसाब से दोस्तों ये कमाल का डेटा देखने को यहाँ पे मिल रहा है। खास करके अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, मतलब जो विदेशी इन्वेस्टर रहते हैं, बड़े इन्वेस्टर रहते हैं, एफ डी एस की अगर बात करें, एफ पी एस की बात करें, एफ I S की बात करें, डेफिनेटली हम कह सकते हैं कि उनका फोकस ये डेटा देखने के बाद इंडिया के प्रति और भी ज़्यादा ब्राइट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। क्योंकि आप सभी लोगों को पता ही है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है, ग्रोथ। ग्रोथ होनी चाहिए, ठीक है। अभी अमेरिका की बात करें, चाइना की बात करें, वो उनकी इकोनॉमी इतनी बड़ी बन चुकी है कि वहाँ पे अभी ग्रोथ के लिए कुछ बचा ही नहीं है। हार्डली दो तीन टक्का, दो तीन टक्का, कल के दिन भी हम लोगों ने देख लिया अमेरिका तीन टक्का, three point three percent, three point two percent, that's it. उससे मतलब एकदम ज़्यादा पटक लिया तो चार परसेंट, उससे मतलब और क्या ही मिलेगा, ठीक है। बट हमारे भारत देश की बात करें, यहाँ पे ज़बरदस्त ग्रोथ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल सकता है। And most important point, top five economy में आप लोगों को ये कंट्री देखने को मिल जाती है, ठीक है। अ, मतलब काफ़ी सारे लोग कहते हैं सर बाकी देश में भी अगर देखा गया तो वहाँ पे भी ग्रोथ है, इनफैक्ट हम हमारे देश से ज़्यादा ग्रोथ है, definitely which is true, but where is consistency and reliability क्या है भाई? मतलब बाकी देश के ऊपर भाई इतना पैसा लगाने के लिए कंसिस्टेंसी है ही नहीं। एक आध बार मतलब बोलते हैं ना कि गलती से मार दिया भाई, पचास सौ मार दिया, उसके बाद तो भाई सिंगल डिजिट पे ही आउट हो रहे हैं। बट अगर हमारे देश की बात करें तो एटलीस्ट छः परसेंट तो बन ही रहा है, छः साढ़े छः भी मैंने कम ही बोल दिया, बट चलो उतना तो है। एंड उसके ऊपर तो भाई अभी तो सात साढ़े सात, अभी तो आठ साढ़े आठ की बातें हो रही है, ठीक है। एंड वो हम लोग को डेटा भी देखने को मिल रहा है। सो टॉप फाइव इकोनॉमी में अगर आप देखोगे, जापान की तो हालत ख़राब ही है, ये तो नीचे नीचे खुद से ही आ गया। जर्मनी भी रिसेशन कुछ खास नहीं, चाइना भी देखा गया तो और कितना कर लेंगे, अमेरिका भी देखा गया तो ये देश ऑलरेडी बड़े बन चुके हैं, ठीक है। ये डेवलप्ड कंट्रीज है और हम डेवलपिंग है और डेवलपिंग से डेवलप जा रहे हैं, तो ये जो पाथ है वो एकदम कमाल का देखने को मिल रहा है। और ऐसे कंट्री में ग्रोथ कमाल की हम लोग को देखने को मिल रहा है, मतलब और क्या ही चाहिए आपको, ठीक है। तो ये पॉइंट फिलहाल तो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। आज का डेटा देखकर डेफिनेटली चाइना तो भाई परेशानी हो चुका होगा, ठीक है, क्योंकि चाइना का महत्व काफ़ी धीमे धीमे करके हम लोगों को ग्लोबल लेवल पे धीमे धीमे करके, ऑब्वियसली इतना ईजी नहीं होता है भाई बातें बोलने के हिसाब से कि रिप्लेस कर देंगे करके, बट धीमे धीमे करके कम होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड खास करके कोविड के बाद तो भाई उनका तो और भी अलग से बैंड यहाँ पे बज ही चुका है। सो एकदम ही अफलातून परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुका है। एंड इसी चीज़ के चलते अभी इतना खतरनाक परफॉर्मेंस खुद सरकार ने भी कल्पना नहीं की होगी, ठीक है। तो इसके चलते जो नेक्स्ट ओवरऑल पूरे फाइनेंशियल ईयर की बात करें 2024, जो कि अभी मार्च में ख़त्म हो जाएगा, तो इससे रिलेटेड भी जो सरकार ने प्रेडिक्शन किया था 7.3% gdp का, वो भी उन्होंने रिवाइज करके 7.6 कर दिया, ठीक है, क्योंकि लगा ही नहीं था भाई इतना आएगा करके। तो चलिए अच्छी बात है, ये एस्टिमेशंस चलते रहते हैं, बट ये वाला जो इनिंग है जो खेला है आज के दिन का, वो एकदम ज़बरदस्त परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुका है, ठीक है। एंड करंट गवर्नमेंट तो हम लोग डेफिनेटली कहेंगे अभी रोज़ सुबह उठकर शाम इसी चीज़ की यहाँ पे चर्चा हम लोग को होते हुए देखने को मिलेगी, और क्यों ना हो उसी का तो मतलब एक एडवांटेज उनको तो अभी ज़रूर मिलेगा। अभी ये इतना ज़बरदस्त परफॉर्मेंस हुआ कैसे, तो मैन ऑफ द मैच आप सभी लोगों को पता है, मैन ऑफ द मैच मतलब कैसे हुआ इतना, मतलब अनबिलीवेबल जो परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है, तो उसके पीछे का रीज़न क्या है? तो दोस्तों उसके पीछे का रीज़न है इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड चीज़ें। इन्वेस्टमेंट मतलब देखिए जो gdp का जो फॉर्मूला होता है, ठीक है, ये आपको ज़रूर पता होगा, ठीक है, पहले आप लोगों ने इकोनॉमिक्स में पढ़ा होगा, अभी इतना याद नहीं होता तो मैं आपको याद करवा देता हूँ। GDP is equal to C plus I plus G plus जो एक्सपोर्ट रहता है उसको इंपोर्ट हटा देना, तो नेट एक्सपोर्ट जो यहाँ पे बच जाता है वो चीज़, ठीक है। तो सी स्टैंड्स फॉर क्या होता है? कंज्यूमर गुड। आप कितना, आप हम सब कितना कंज्यूम करते हैं, ठीक है, वो सबसे बड़ा वेटेज रखता है, मोर देन 50% इसी का ही हम लोग को वेटेज देखने को मिल जाता है। सेकंड क्या रहता है दोस्तों? इन्वेस्टमेंट स्पेंडिंग। ये जो अभी मैंने आपको बताया ना man of the match investment, इसने गेम बदला है, बहुत ही खतरनाक तरीके से इन्वेस्टमेंट स्पेंडिंग होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है, ठीक है। देन गवर्नमेंट स्पेंडिंग की बात करें तो इतना कुछ खास नहीं, मज़ा नहीं आया, पर्सनली मुझे मज़ा नहीं आया। इनफैक्ट देखा गया तो गवर्नमेंट स्पेंडिंग और अच्छा होता तो यह और साढ़े आठ भी हो सकता था। चलिए ठीक है। देन एक्स स्टैंड्स फॉर, ये जो देखने को मिल रहा है मतलब एक्सपोर्ट, ठीक है, आप कितना एक्सपोर्ट कर रहे हो। एंड माइनस एम बोले तो अभी आप बोलोगे इंपोर्ट के लिए एम क्यों है, क्योंकि आई ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट के लिए हो चुका है, तो इसलिए आई के बाद एम है, इसलिए इसको इंपोर्ट में एम देखने को यहाँ पे मिल जाता है। तो नेट एक्सपोर्ट कितना है ये देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे हमारे देश के लिए काफ़ी ज़्यादा स्कोप यहाँ पे बाकी है, काफ़ी मतलब कुछ ज़्यादा ही है, ठीक है। अभी भी देखा गया तो हम ज़्यादा इंपोर्ट ही करवाते हैं, जिस दिन हमारा एक्सपोर्ट ज़्यादा होने लग गया तो उस वक्त तो आप अंदाज़ा लगाइए कि हमारा gdp का डेटा क्या होगा करके, ठीक है। तो चलिए जो होगा वो तो बात की बात है। अभी की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो ये जो आय है ना दोस्तों, इसने गेम चेंज कर दिया। ज़बरदस्त परफॉर्मेंस यहाँ पे देखने को ना, कंजम्पशन भी ज़बरदस्त है, गवर्नमेंट ने इतना कुछ खास स्पेंडिंग तो यहाँ पे नहीं किया, बट आय का जो परफॉर्मेंस है वो एकदम ज़बरदस्त देखने को मिल चुका है। अगर आप सरकार के भी वेबसाइट के ऊपर जाओगे तो आपको ये सारा डेटा पढ़ने को यहाँ पे मिल जाएगा कि परफॉर्मेंस कैसा रहा है करके। एंड अगर हम लोग क्वार्टर थ्री की बात करें, जो ये अभी 8.4 देखने को मिला है ना, इसमें आप देख सकते हैं मैन्युफैक्चरिंग जो सेक्टर है उसने डबल डिजिट ग्रोथ दिखाई है भाई, साढ़े ग्यारह परसेंट से भी ऊपर, अफलातून, unbelievable. And then construction sector साढ़े नौ टक्का, ठीक है। तो ये वो खास करके हम कह सकते हैं मैन ऑफ द मैच के अंदर भी अगर किसी को मैन ऑफ द मैच देना है तो मैन्युफैक्चरिंग एंड कंस्ट्रक्शन इसने एकदम ही तोड़ फोड़ परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखाते हुए देखने को यहाँ पे मिला। एंड इसी चीज़ के चलते जो ओवरऑल आउटकम यहाँ पे निकल कर आया है वो 8.4% तक gdp देखने को मिला है। टू बी ऑनेस्ट अगर मैं कह दूँ, इस 7 बजे के आसपास आया था डेटा, ठीक है, बट उसके बाद मैंने 2-3 बार रिफ्रेश करके देखा, भाई सच में 8.4 ही है ना कि 7.4 लिखना था, इसलिए मैंने एक्चुअल में देखा कि इसके पहले वीडियो यही आने वाला था, बट मैं बोला थोड़ा रुक लेता हूँ भाई, चेक भी कर लेता हूँ, कोई टाइपिंग वीपिंग एरर तो नहीं है। बट नहीं भाई, हर जगह पे चेक करने के बाद इतना डिटेल में ये सारी चीज़ें प्रोवाइड यहाँ पे कर दी जा चुकी है। सो हम ज़रूर कह सकते हैं एकदम ही कमाल का परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुका है। एंड अगर मैं थोड़ा सा इसको और नीचे अगर लेकर चले जाओ तो आपको ये पूरा डिटेल में अगर पढ़ना है तो ये देखिए सरकार ये पूरा डेटा प्रोवाइड यहाँ पे करती है कि सेक्टर वाइज, इंडस्ट्री वाइज कैसे परफॉर्मेंस चल रहा है करके। तो एक एक डेटा को आप चाहो तो गो थ्रू यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। एज अ इन्वेस्टर इतना ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी मैंने ये सारी चीज़ें कवर करके रखी हुई है। सो ओवरऑल कंक्लूजन यही निकल कर आता है दोस्तों कि हमारे देश में मतलब इससे रिलेटेड फ़ायदा क्या होगा अगर आप कहोगे तो, तो फ़ायदा ये होगा कि हमारे देश में, इंडिया में, I for India, I for investment, yes, काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हम लोगों को आते हुए देखने को मिलेगा, जो कि ऑलरेडी उनको पता ही था।
ग्रोथ तो होने वाला ही, आप आईएमएफ का भी डेटा देख लो, जो हमारा टॉप फाइव इकोनॉमी में किसी भी कंट्री का इतना ग्रोथ है ही नहीं, छः टक्का, छः में वापस एकदम लोअर लेवल पकड़ रहा हूँ, साढ़े छः उसके ऊपर आप पकड़ लो, बाकी कोई कंट्री है ही नहीं। तो सेफ्टी भी है, कंसिस्टेंसी भी है एंड ग्रोथ भी है। एंड इस वक्त की तो ग्रोथ तो कुछ ज़्यादा ही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। तो ओवरऑल फाइनल कंक्लूजन ये निकल कर आता है कि विदेश से हमारे देश में काफ़ी बड़ा इन्वेस्टमेंट की ओर से पैसा भी यहाँ पे आ सकता है एंड आएगा ही आएगा। और ये डेटा देखने के बाद तो भाई लिटरली सब लोग यहाँ पे पागल ही हो जाएंगे। सो ये चीज़ें फिलहाल तो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड इसलिए हमारा जो परफॉर्मेंस है इंडेक्स लेवल पे भी, वो भी आप देख सकते हैं काफ़ी हम लोगों को लगातार अच्छा देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अगर हम डाउ जोन्स को देखेंगे, ठीक है, निफ्टी फिफ्टी को अगर देखेंगे तो आप देख सकते हैं ऑब्वियसली डाउ जोन्स निफ्टी फिफ्टी के इतने Returns तो यूजुअली नहीं दे पाएगा, क्योंकि हमारा जो देश है आप ऐसा कह सकते हैं एक mid cap small cap type के Returns यहाँ पे देना, मतलब ज़्यादा Returns आपको देगा तो छः महीने में आप देख सकते हो, एक साल में आप देख सकते हो, ज़्यादा Returns देगा पाँच साल में तो डबल करके आप दे रहा है। तो इसीलिए विदेशी जो पैसा है वो हमारे देश में ज़्यादा ही लगते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है और इसी का ही फ़ायदा हम लोगों को लगातार यहाँ पे मिल रहा है। सो चलिए ठीक है, कल के दिन क्या रिएक्शन होता है नहीं होता है वो एक देखने वाली बात होगी। उसके लिए तो अमेरिकन बाजार भी कैसे सपोर्ट करता है आज के दिन वो भी एक देखने वाली बात होगी। बट हाँ, एक बात तो पक्की है दोस्तों, जो डेटा यहाँ पे सामने आया है gdp का, मतलब शायद से ऐसे किसी ने भी कल्पना नहीं की होगी, इतना खतरनाक डेटा देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो देख लेंगे कल के दिन क्या रिएक्शन होता है नहीं होता है, बट लॉन्ग टर्म का जो फ़ायदा होगा दोस्तों वो इस डेटा का ज़बरदस्त हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। ठीक है, तो कल क्या होगा परसों क्या होगा उसके ऊपर मैं ज़्यादा फोकस नहीं रखता हूँ। लॉन्ग टर्म, लॉन्ग टर्म समझते हो ना, ये देखिए ऐसा पाँच साल का डेटा ओपन करोगे ना, देखिए इंडेक्स कहाँ से कहाँ है, दस हज़ार की बातें होती थी भाई पहले, पाँच साल पहले दस हज़ार, यहाँ पे नीचे तो सात हज़ार होता था, सात आठ हज़ार, साढ़े सात हज़ार, अभी किधर है हम लोग बीस बाईस हज़ार। तो शॉर्ट टर्म के लिए ज़्यादा विचार नहीं करने का, लॉन्ग टर्म के लिए हमेशा याद रखो, लॉन्ग टर्म में ही बड़ा पैसा बनता है। शॉर्ट टर्म में तो ठीक है यार, मार्केट तो थोड़ा बहुत मतलब ऐसा घिसा पिटा ही चलता रहता है, बट लॉन्ग टर्म में इस प्रकार के डेटा बहुत हमारी इकोनॉमी में और भी ज़्यादा मतलब इन्वेस्टमेंट लेकर जरूर आएंगे। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।